ए, B और C एक कार्य को आठ, चौदह और सोलह दिन में कर सकते हैं। यदि ए को हर दूसरे दिन B और C से सहायता मिलती है तो ए को संपूर्ण कार्य पूरा करने में कितने दिन का समय लगेगा? ए जो है किसी काम को आठ दिन में, B जो है उसी काम को चार दिन में, C जो है उसी काम को सोलह दिन में करता है। टोटल वर्क कितना हो जाएगा इनका एलसीएम, एलसीएम कितना हो जाएगा थर्टी टू, ए का एफिशिएंसी आ जाएगी फोर, B का एफिशिएंसी एट और C का एफिशिएंसी आ जाएगी टू। बोला गया ए जो है हमेशा काम करता है, ठीक है, लेकिन हर दूसरे दिन B और C जो है दोनों से सहायता मिलती है, यानी कि पहला दिन ए करेगा, दूसरा दिन A plus B plus C करेंगे, ठीक है। पहला दिन ए करेगा अकेले, दूसरा दिन A plus B plus C करेगा, फिर तीसरा दिन ए आएगा, फिर चौथे दिन A plus B plus C आएंगे। इसी तरीके से ये प्रक्रिया चलती रहेगी। तो पहला दिन ए आएगा तो चार काम करेगा, दूसरा दिन तीनों आएंगे तो आठ दो दस चार चौदह काम करेंगे, यानी कि दो दिन में काम कितने हो रहे हैं भाई, अठारह काम हो रहे हैं। दो दिन में काम कितने हो रहे हैं, अठारह काम हो रहे हैं, ठीक है। दो दिन में काम कितने हो रहे हैं, अठारह काम हो रहे हैं, और हमें काम करना कितना है, बत्तीस काम करना है। हमें काम करना कितना है, बत्तीस काम करना है। तो आप हमें ये बताओ, एक तो तरीका है कि यहाँ से टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई करोगे, यानी कितना हो जाएगा, छत्तीस काम चार दिन में हो रहे, छत्तीस काम चार दिन में हो रहे, लेकिन हमें काम करना कितना है, बत्तीस ही काम करना है, तो हमें यहाँ से कुछ चीज़ें माइनस करनी पड़ेगी। कैसे होगा यहाँ से समझिएगा, या फिर आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, मान लो सिंपल तरीके से मैं ये बोलूँ कि दो दिन में अठारह काम हो रहे हैं, हमें काम कितना ले जाना है, बत्तीस काम लेना है। अठारह काम हो चुके हैं, रिमेनिंग वर्क कितने बचे, बत्तीस माइनस अठारह करोगे चार हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा आपका वन, चौदह काम और बच गए। इस चौदह काम को फिर कौन आएगा, ए आएगा करने के लिए, जो कि ए का एफिशिएंसी कितनी है, फोर है, तो यहाँ से एक दिन वो काम किया, यानी कि हो गया कि अब बाईस काम हो गए, बाईस काम हो गए, बाईस काम हो गए कितने दिन में, तीन दिन में। अब बत्तीस काम टोटल थे, बाईस काम हो चुके हैं, अब कितने काम बचे भाई, अब कितने काम बचे, दस काम बचे, ठीक है। अब इस दस काम को, इस दस काम को कौन कौन करने आएगा, इस दस काम को कौन कौन करने आएगा, ए B और C तीनों करने आएंगे चौदह एफिशिएंसी के साथ। तो ये कितना हो जाएगा आपका, पाँच बटे में सात दिन में काम समाप्त हो गए, पाँच बटे सात दिन में काम समाप्त होगा। तो जो नीचे में वैल्यू आएगी कितनी आएगी, सात आएगी। अब आपको पूरा कैलकुलेट भी करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर आठ है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर ग्यारह है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। बाकी तीन दिन यहाँ पर काम हो चुके हैं और पाँच बटे सात काम ये हुआ आखिरी का, तो बटे में पाँच इंटू सात, पाँच बटे सात। अगर इसको फ्रैक्शन में तोड़ोगे तो सत्तर इक्कीस और पाँच छब्बीस बटे में सात दिन में काम जो है कंप्लीट होंगे।